ये है गर्मा गर्म bread pakora. तो एकदम सर्दियों के मौसम में एकदम गर्मा गर्म एकदम स्पाइसी सा और ये टेस्टी सा bread pakora बनाइए। तो आप लोग भी इस ट्रिक को फॉलो करके इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। ये शाम का बहुत ही अच्छा सा स्नैक है चाय के साथ। तो इसके साथ मैं यहाँ सर्व की हूँ ये धनिया का चटनी है। तो बहुत ही खट्टी चटनी है यहाँ। धनिया की चटनी में मैं यहाँ नींबू ऐड करके बहुत ही खट्टा सा धनिया का चटनी बनाई हूँ। तो ये रहा मेरा एकदम bread pakora. तो आ, तो फ्रेंड्स आप लोगों का मेरे इस चैनल में स्वागत है। तो कुकिंग विथ काजल। तो चलिए आज मैं bread pakora की recipe शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ बारीक मैं कट करके धनिया ले चुकी थी, आ, हरा मिर्चा था और बादाम। तो यहाँ एक चम्मच छोटे वाले चम्मच से मैं बादाम को कढ़ाई जब गर्म हो जाए तो उसमें तेल डालते हैं एक चम्मच और उसमें हमारा ये जो बादाम हम रखे हैं कच्चा वाला इसको हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं, क्योंकि ये जो हमारा जब bread pakora का जो हम ये आलू वाला मसाला बनाएँगे उससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। तो इसको हल्का सा एक मिनट के लिए फ्राई कर लेना है, मतलब इसको रोस्ट कर लेना है, ज़्यादा इसको भुनना नहीं है। तो ये देखिए एकदम परफेक्टली हमारा ये हो चुका है। तब हम इसको निकाल लेते हैं। और ये जो bread pakora वाले में जाता है ना तो ये खाने पर इसका बहुत ही अच्छा मतलब एकदम टेस्ट आता है। और ये हमारा है साबुत लाल मिर्च चार पाँच, तो इसको मैं हाथ से रगड़ के इसको डालेंगे तो इसका ये जो क्रिस्पी क्रिस्पी आएगा, इसका इसका स्वाद बहुत ही ज़बरदस्त आता है साबुत लाल मिर्ची का। तो चलिए अब हम चलते हैं अगला स्टेप में। तो यहाँ मेरा आलू उबल चुका था, मैं यहाँ आठ से दस आलू ली हूँ और ये मैं ये मेरा आलू वाला ब्लेंडर है, इसे मैं इसकी सहायता से मैं आलू को अच्छे से मिक्स हो जाता है। ये देखिए आलू बहुत ही गर्म है और इससे एकदम अच्छे से ये आलू हमारा सारा मेल्ट हो जाएगा, आलू में गांठ नहीं रहेगी। तो जब हमारा इस स्टेप आलू एकदम चिकनाहट अच्छे से मेल्ट हो जाए तो उसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च जो बारीक कट करके रखे थे और धनिया का पत्ता और ये हमारा भुना हुआ बादाम और ये लाल मिर्च, जो लाल मिर्च को हम खड़ा करके तो उसको हाथ से ऐसे दरदरा कर दीजिए एकदम एकदम। ये देखिए चिली फ्लेक्स जैसा ये है, इसका बहुत ही अच्छा ज़्यादा फ्लेवर आता है खाने पर। उसके बाद हम यहाँ ऐड कर रहे हैं नमक, तो नमक यहाँ स्वाद के अनुसार ऐड करना है। उसके बाद ये मैं ऐड की चाट मसाला, तो चाट मसाला से जो हमारा स्पाइसी सा एकदम टेस्ट बन के आता है bread pakora में। और लास्ट में मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ एक गरम मसाला, तो मैं यहाँ आधा चम्मच गरम मसाला का ये स्वाद के लिए है गरम मसाला। अब इन सबको अच्छे से मिला के हाथों के सहारे से मिला लीजिए ताकि ये अच्छे से हमारा कोटिंग हो जाए सब एक दूसरे में। नमक जो हम मिलाए हैं वो तो नमक जब हमारा आलू हल्का गर्म रहे तो ही मिलाना। तो ये देखिए मेरा आलू हल्का अभी गुनगुना था बस, तो उसी में मैं यहाँ सारे मसाले को अच्छे से टिप करके मिला दिए हैं। तो ये देखिए कितना सुंदर सा एकदम हमारा ये जो बेटर है आलू वाला एकदम बन के रेडी हो गया है। तो जब ये ब्रेड में जाएगा तो एकदम परफेक्टली bread pakora बन के एकदम रेडी होगा।
तो इसको अच्छे से इस तरह से कोटिंग कर लेते हैं ताकि एकदम सब एक मात्रा में जो भी हम मटेरियल इसमें ऐड किए हैं सब आए। तो चलिए हमारा हमारा आलू बन के उधर रेडी हो गया तो हम उसको रख लेते हैं मसाला को। अब अगला स्टेप पे चलते हैं। तो यहाँ मैं बड़ा सा बर्तन यूज़ कीजिएगा और उसमें मैं 200 ग्राम करीब यहाँ बेसन यूज़ कर रही हूँ। और बेसन के साथ मैं यहाँ एक चम्मच डाली है हल्दी पाउडर। उसके बाद यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ नमक पाउडर और ये है हींग। तो हींग यहाँ कंपल्सरी है, इससे जो फ्लेवर है, इससे जो हमारा जो स्वाद है, इसी से एकदम उभर के आएगा bread pakora का हींग से। लास्ट में यहाँ ऐड कर रही हूँ ये गरम मसाला। तो अब इन सबको अच्छे से ब्लेंडर के सहायता से, ये देखिए ये मेरा केक वाला ब्लेंडर है, तो इसे मैं अच्छे से इसको मिला लेते हैं। तो ज़्यादा ये गाढ़ी भी नहीं रहनी चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला, एकदम इसकी जो कंसिस्टेंसी हो एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं, हमारा बन के रेडी हो गया घोल बेसन वाला। तो अब हम यहाँ देखिए ब्रेड का पूरा बड़ा वाला एकदम स्लाइस लेते हैं और उसको बीच में सटा के आलू को अच्छे से प्रेस करके और ऊपर से एक और ब्रेड रख के इसको बीच से ऐसे कट कर देते हैं, उसको अच्छे से प्रेस कर देते हैं ताकि हमारा एकदम निकलता नहीं है। तो ये देखिए मैं इसको कट करके दिखा रही हूँ दो भाग में। तो मैं सारे के ब्रेड ऐसे करके रख लेती हूँ। अब मैं चलते हैं यहाँ घोल में। तो यहाँ घोल में आप सारा एक बार में ऐसे बना के रख लेंगे तो बहुत आसान रहता है। ऐसे घोल में टिप करते जाइए और यहाँ गरम कढ़ाई में पहले से ही तेल गरम करके रख चुकी थी, तो यहाँ तेल हमारा एकदम हाई फ्लेम पर गरम था। तो अब मैं यहाँ डालने वाली हूँ अपना ये पकौड़ा। तो ये देखिए एकदम तेल हाई था, तो यहाँ गैस का फ्लेम कम करेंगे। अब दूसरा वाला भी हम उसी प्रोसेस के साथ हम इसको टिप करके बेसन के घोल में और डाल देते हैं। और गैस का फ्लेम यहाँ कम करके इसको गैस का कम फ्लेम कम करके इसको अच्छे से होने देते हैं। फिर उसी तरह से हम दूसरी बार भी bread pakora को एकदम सेम प्रोसेस के साथ बेसन के घोल में टिप करके उसको अच्छे से डाल देते हैं। और ये देखिए ये जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम उसको पलट लेते हैं इस तरह से। जब ये हमारा इस कलर पे आ जाए तो ये देखिए कितना परफेक्टली एकदम हमारा bread pakora ये लगभग पाँच मिनट में ही फ्राई हो जाता है। तो देखिए कितना अच्छा से हमारा bread pakora एकदम रेडी हो गया बनके। तो चलिए हम इसको प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये है हरी हरी धनिया की पत्ती का चटनी एकदम टेस्टी सा, और ये है हमारा bread pakora. तो है ना एकदम स्पाइसी सा शाम का नाश्ता एकदम झटपट बनने वाला, मतलब ये आराम से दस मिनट में बनने वाला नाश्ता है। आप तुरंत से रेडी कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो में।